जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 मई और 18 मई 2021 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, किस तरह के योग आपको इन दो दिनों में देखने को मिलेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में हम जानेंगे। फिर वो आपका काम हो, आपका व्यापार हो, आपकी नौकरी हो, हर चीज़ के बारे में हम बात करेंगे। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि नक्षत्रों की हम बात कर लेते हैं। अब ये जो 17 मई का दिन है ये सोमवार का दिन है और शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है जो सुबह ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट तक है। उसके बाद षष्ठी तिथि लग जाएगी। पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा दोपहर एक बजकर बाईस मिनट तक। उसके बाद पुष्य नक्षत्र शुरू होगा। ये जो पुष्य नक्षत्र होता है ये सभी 27 नक्षत्रों में बड़ा सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। गण नाम का योग बनेगा। चंद्रमा की स्थिति कर्क राशि में है। इस दिन सुबह को ही चंद्रमा कर्क राशि में चले जाएंगे। सूर्य वृषभ राशि में बैठे हुए हैं और इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा पूरा दिन। इसके अलावा रवि योग भी बनेगा पूरा दिन। और इस दिन का अभिजीत मुहूर्त होगा सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। अब 18 मई की बात करते हैं तो ये मंगलवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट तक। पुष्य नक्षत्र रहेगा। वृद्धि नाम का योग है और इस दिन चंद्रमा कर्क राशि में, सूर्य वृषभ राशि, कृतिका नक्षत्र में। इस दिन भी पूरा दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बनने वाला है, बल्कि अगले दिन यानी 19 मई की सुबह तक, और पूरा दिन रवि योग भी बनेगा। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का ग्यारह बजकर पचास मिनट से बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। तो ये है ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। अब देखिए, एक तो यहाँ शुभ चीज़ ये है कि दोनों ही दिनों में सर्वार्थ सिद्धि योग बना है, दोनों ही दिनों में रवि योग बना है। इसके अलावा चंद्रमा अपनी राशि में बैठे हुए हैं और पुष्य नक्षत्र है जो काफ़ी अच्छा नक्षत्र माना जाता है। कुछ नई खरीदारी करने के लिए, और इस दिन देखिए जो खरीदारी की जाती है उससे घर में बरकत होती है, इसीलिए इस नक्षत्र को बहुत शुभ माना जाता है। अब सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा दिन रहेगा, सबसे पहले 17 मई की बात करते हैं। 17 मई का दिन एक तो आपके जीवन साथी के साथ प्रेम भरा समय, अपनापन मिलेगा, स्नेह महसूस करेंगे आप इस दिन, यानी रोमांचक दिन आपको, आप इसको बना सकते हैं। आप फिर आपका साथी अगर दूर रहता है तो उनका फ़ोन आएगा, उनसे कांटेक्ट में रहेंगे ज़्यादा से ज़्यादा।
अपने लोगों से बातचीत होगी आपकी, और इस दौरान आपके हाथ कोई कीमती बात या कीमती विचार, ऐसे चीज़ें लग सकती हैं। देखिए, बातें भी कीमती होती हैं और विचार भी कीमती होते हैं। कुछ विचार ऐसे होते हैं जो आपकी ज़िंदगी को बदल देते हैं, कुछ बातें ऐसी होती हैं जो आपको बहुत कुछ समझा जाती हैं, या बातों ही बातों में आपको कुछ कर गुजरने का एक मौका मिल जाता है। तो ऐसा ही कुछ कीमती आज आपके साथ होगा। अपने विवेक का इस्तेमाल करें, घर के लोगों से बात करें और अगर घर में कोई ऐसा बेवजह का झगड़ा चल रहा है तो उसे सुलझाने का प्रयास करें, क्योंकि इससे समय खराब होता है और मानसिक तनाव होता है, आप अपने काम पर मन नहीं लगा पाते हैं। ये ऐसा दिन होगा जब आप एक दृढ़ निश्चयी होंगे, पूरे लगन से अपने कामों को अंजाम देंगे, यानी अपने कामों को पूरा करेंगे, जिसका परिणाम सार्थक होगा, सकारात्मक होगा। और जब आपके कामों का परिणाम आपको सार्थक मिलता है, सकारात्मक मिलता है, तो काम करने का जो एक मज़ा है वो अलग ही आता है। जीवन साथी के साथ भी अच्छा समय आपका रहेगा। और अगर कोई आपको अपनी समस्या बताता है, चाहे वो घर का मेंबर ही क्यों ना हो, तो उसकी बातों को ध्यान से सुने, भावनाओं को बेहतर तरीके से समझने का प्रयास करें, क्योंकि जब आप भावनाओं को बेहतर तरीके से समझेंगे तो स्थितियां अपने आप नॉर्मल हो जाती हैं। कुछ चीज़ें कुछ सुनने मात्र से ही सॉल्व हो जाती हैं, कुछ चीज़ें बेकार में ही एक बड़ी बहस का हिस्सा बन जाती हैं। तो ऐसी ही कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना होगा। आपके व्यक्तिगत जीवन में तनाव कम होगा इससे, और सामाजिक तौर पर, पारिवारिक तौर पर अपने जीवन का पूर्ण आनंद उठा सकेंगे। आज के दिन आपके बच्चे भी आपको सहयोग करेंगे और आपकी माता का आशीर्वाद प्राप्त होगा। आज आप अपने प्रियतम की तरफ भी काफ़ी आकर्षित रहेंगे, खासतौर से न्यूली मैरिड लोग काफ़ी अच्छे लुभावना दिन, रोमांटिक दिन आपके लिए रहेगा, फ्लर्ट करने के मूड में रहेंगे। इसके अलावा विवाह के संयोग बन रहे हैं, जल्दी ही शहनाइयाँ घर में बज सकती हैं, विवाह पक्के होने के चांसेस इस दौरान बिल्कुल हैं। मैरिड कपल आपसी संतुलन बनाकर रखें, बस एक दूसरे को सहयोग दें, एक दूसरे की भावनाओं की कदर करें, एक दूसरे के साथ समन्वय बनाए रखें। घर में ही कुछ अच्छे कार्यक्रम आप बना सकते हैं, मूवी देखने का बना सकते हैं, या घर में ही बैठकर कुछ अच्छे काम आप कर सकते हैं। अब 18 मई, तो सबसे पहले देखिए जो योग बने हुए हैं उनकी बात कर लेते हैं। जैसे कि पुष्य नक्षत्र है, तो इस पुष्य नक्षत्र में आप अगर गाड़ी खरीदना चाहते थे तो उसकी आप बुकिंग करा सकते हैं, गाड़ी खरीदने की तैयारी कर सकते हैं। बहुत अच्छा दिन है, खासतौर से 18 मई का दिन दोपहर 3 बजे तक का। या फिर आप कोई गैजेट खरीदना चाहते थे उसकी बुकिंग कर सकते हैं, उसको आप खरीद सकते हैं। यानी कुछ ऐसी चीज़ें जो आप खरीदना चाहते थे उनकी खरीदारी आप इस दिन कर सकते हैं अगर पॉसिबल है, क्योंकि ये आपके जीवन में बरकत लेकर आती हैं, इसलिए ये योग, ये नक्षत्र इतना अच्छा माना जाता है। योग तो अच्छे हैं ही, सर्वार्थ सिद्धि योग, रवि योग दोनों दिन बने हुए हैं। 18 मई का दिन आपके मन में तरह तरह के विचार आएंगे, मेहनत भी करनी पड़ेगी और कुछ कार्यों में तो सफलता हासिल हो जाएगी, लेकिन कुछ कार्यों में आपको सफलता प्राप्त नहीं हो पाएगी, या वो काम आपके पेंडिंग रह जाएंगे, या फिर वो समय से पूरे नहीं हो पाएंगे।
तो अपने हालात का सही रूप से जायजा आपको लेना होगा ताकि आप अपनी चुनौतियों को समझ सके और उनको संभाल भी पाएँ कि क्या आपका काम पेंडिंग है, क्या आपका काम पूरा हुआ है या कौन से काम में आपको कितनी सफलता मिली है। बाकी पारिवारिक रूप से खुशियों भरा दिन रहेगा, खुशियां रहेंगी। सेहत संबंधी कुछ जुड़ी हुई परेशानियां हो सकती हैं और व्यापार में साझेदारी का योग बना हुआ है, बड़ी साझेदारी का योग है। कोई जातक साझेदारी बनने के लिए आपसे परमिशन मांग सकता है या कहीं तो आपसे बात कर सकता है साझेदारी में काम शुरू करने के लिए। और कोई राज की बात आपके सामने भी आने वाली है इस दिन, जो आपने पूछा भी नहीं होगा, ऐसी कोई राज की बात आपके सामने आ सकती है। ये दिन आपके मित्रों के साथ अच्छा समय आप व्यतीत करेंगे, मित्रों के साथ बड़ी अच्छी बॉन्डिंग रहेगी। काम में तो व्यस्त रहेंगे ही, लेकिन अपने मित्रों के साथ भी समय बिताएंगे, जिसका असर आपके प्रेम पर दिखाई देगा। और प्रेमी से कुछ अनबन हो सकती है तो वहाँ भी थोड़ा ध्यान रखें, प्रेमी के साथ बात करने के लिए भी। तो धन संपत्ति के मामले में तो दोनों दिन अच्छे हैं। स्वास्थ्य के मामले में भी 18 मई को ही थोड़ी सी परेशानी हो सकती है, बाकी अच्छा है। लेकिन प्रेम संबंध के मामले में दोनों दिन लाजवाब रहने वाले हैं, एक व्यवसाय के मामले में भी और जीवन वैवाहिक जीवन में भी। यानी अगर ओवरऑल हम इसका परसेंटेज निकालें तो लगभग 80% आपका जो दोनों दिन है बहुत ही सुंदर रहेंगे। हर कार्य में आपको आ, सफलता भी मिलेगी, आप खुश भी रहेंगे और पारिवारिक जिम्मेदारियों को भी निभाएंगे। उपाय के तौर पर आपको क्या करना है? उपाय के तौर पर आप हनुमान जी के उपाय कर सकते हैं। आप हनुमान चालीसा का सुबह पाठ करें, अगर हो सके तो 11 बार आप हनुमान चालीसा का पाठ करें। ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा लगेगा, उससे ज़्यादा समय नहीं लगेगा। बहुत उत्तम रिजल्ट मिलेंगे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।